अगोस्ट 15, 2021, 75 इंडिपेडनेस्टे इस दिन में दो 80 स्कूटर लोंच हो गई जो किसी को पता ही नहीं था एक हमारी ओला और एक सिंपल वान एक नाम से स्कूटर लोंच हो गई तो आज हम तीन इलेक्टरी भेहिकल का कॉंपेरेजन करने बाले हैं तो स्टार्ट करते हैं हमारी सिगनेटर स्टाइड में वाट्स अप एभरीबोडी दिस इज मोहेश वेलकॉम टो मैं MSP यूटूब चैनल एधर 450X ओला का S1 and S1 प्रो और हमारी सिंपल वान इस तीन इलेक्टरी भेहिकल कॉंपेरेजन करने बाले हैं तो पहले तो हम इस प्राइज के भारे में बात करेंगे एधर 450X का प्राइज 1 लाग 22,000 और ओला की जो S1 मोडल है उसका प्राइज 1 लाग 20,000 और हमारी सिंपल वान लाग 10,000 सेकेंड में इसका मोटर का पावर के बारे में बात करेंगे Ather 458 का मोटर बावर है 6 किलो वार्ड और सिंपल वाल का है 7 किलो वार्ड लेकिन ओला का जो मोटर है वो सबसे पावरफुल है 8.5 किलो वार्ड टर्क इसका एथर का तॉर्क है 26 Nm of torque और ओला स्कूटर का तॉर्क है 58 Nm of torque लेकिन जो सिमपल हाँ स्कूटर है उसका 72 Nm of torque एक नर्मल भाइट के जैसा है इसमें तॉर्क दे दिया है इस इलेक्ट्रि वेहिकल में रेंज तो भाया इतने किलोमेटर जाती है एलेक्टरी वेहिकल कमी जाती होगी तो एधर 450X है वो 85 किलोमेटर जाती है और ओल्ला जो स्कुटा है 181 किलोमेटर जाती है लेकिन इस पॉइंट में भी सिंपल वाल आगे है 203 मतलब 203 किलोमेटर्स ये एक चार्ज में जाती है और मैं बता दो इस तिनो स्कूटर का रेंजों मैं इको मोर में बता रहा हूँ स्पीड एधर 451 का स्पीड 70 से 80 तक नहीं रहता है लेकिन जो सिंपल वार्म का स्पीड 105 स्पीड रहता है और ओर्ला का ओर्ला स्कूटर का स्पीड रहता है सबसे ज़्यादा रहता है 115 115 मतलब कि एक नॉर्मल वायक के मुकाबले में भी ज़्यादा तो आपको इस तीन इलेक्ट्री वहिकल में से कौन से जगा आपसा लगता है कॉमेंट में बताना मिलते हैं और एक नहीं फ्रेश व्लोग के साथ की व्लोगी की शोपुटी सानिंग और मॉयल बाइबाइब